दोस्तों अगर आप YouTube के लिए कार्टून वीडियोस बनाना चाहते हो तो इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। तो हे गाइस, मैं आ गया फिर एक वीडियो के साथ और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कार्टून वीडियोस के बारे में। दोस्तों कार्टून वीडियोस बनाना आप कुछ ही टाइम में सीख जाओगे, तो प्लीज यार वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो तो प्लीज़ यार थोड़ा सा सपोर्ट कर दिया करो, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करो। दोस्तों इस वीडियो में आपको कार्टून वीडियोस बनाने के लिए कॉपी पेस्ट और एक एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिनको आप यूज करते हैं, मतलब दोनों कॉम्बिनेशन को यूज करते हो तो आप एक top creative cartoon videos create कर सकते हो। दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे पहले हमारे एप्लीकेशन के बारे में। दोस्तों वो है क्रोमाटोन्स। रुकिए मेरे दोस्त, मुझको पता है कि आपको क्रोमाटोन्स के बारे में हो सकता है पता हो, लेकिन इस वीडियो में आपको कुछ स्पेशल बताने वाला हूँ, मतलब कुछ और फीचर्स के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अब हम चलते हैं अपने फोन की स्क्रीन पर और वहां पर सीखेंगे कि कैसे कार्टून वीडियोस को क्रिएट करना। सबसे पहले आप प्ले स्टोर पर जाइएगा और वहां पर क्रोमाटोन एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा।
पर मैंने ओपन कर दिया है क्रोमाटोन एप्लीकेशन को। तो यहाँ पर आपको नीचे ट्यूटोरियल्स देखने के लिए मिल जाते हैं। तो फिलहाल हम लेटेस्ट स्टार्ट पर क्लिक करेंगे ऊपर वाले ऑप्शन पर। तो लेटेस्ट स्टार्ट पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको सामने चार करेक्टर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। अगर आप इन करेक्टर्स को रिमूव करना चाहते हो तो सिंपल से यहाँ साइड में आपको सेटिंग के बगल में यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है एक आइकन, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप करेक्टर्स का जो कीबोर्ड है उसको चेंज कर देंगे। यहाँ से आप कोई भी जो करेक्टर्स का मतलब आपको जिस भी तरह के करेक्टर्स चाहिए, सासू माँ या लड़की या लड़का कुछ भी चाहिए, तो यहाँ पर वो सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो मुझे मैन चाहिए तो यहाँ से मैंने मैन को सिलेक्ट कर लिया। तो फिलहाल मुझको दो करेक्टर्स को रिमूव करना है तो नॉन पे क्लिक करेंगे और यहाँ इसको भी नॉन पे क्लिक करेंगे और ओके वाले यहाँ पर ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इन करेक्टर्स को एक्शन या मूविंग एंगल, मतलब कोई भी जो एंगल होता है चलते बोलते कुछ भी ऐसे एनिमेशन देना हो तो कैसे करेंगे। सिंपल से आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको आइडियली पे क्लिक करना है और यहाँ से आप कोई भी जो एनिमेशन इस करेक्टर्स को दे सकते हो। मान लो इसको बात करना है, झगड़ा करना हो या एंग्री होना हो तो कुछ भी ये कर सकता है। तो यहाँ से मैं आ, तो यहाँ पर मैं एंग्री को सिलेक्ट करूँगा, जो मूविंग एंगल होता है मतलब एनिमेशन ओके करूँगा। तो यहाँ पर ये जो लड़की है वो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये लड़की बहुत गुस्से में आ चुकी है। तो इसको शांत कैसे करना है, बस प्लस पर क्लिक करिए और यहाँ से आपको एंग्री वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और नीचे आपको आइडियली पे चले जाना है यहाँ पर और इसको सिलेक्ट करके ओके कर देना। बस ये लड़की शांत हो जाएगी। बहुत ईजी है मेरे दोस्त इसको यूज करना, बहुत ईजिली आप अपने जो कार्टून वीडियोस क्रिएट कर सकते हो। और इस बूढ़ी माँ का जो मतलब कि इनको मूव करना हो तो कैसे करेंगे, सिंपल से यहाँ प्लस वाले पर क्लिक करना है और यहाँ पर आइडली पे क्लिक करना है और नीचे आपको चले जाना है वाल्किंग वाले ऑप्शन पर। यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको वाल्क वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, ओके पर क्लिक करेंगे तो ये जो हमारी बूढ़ी माँ है ये चलने लगेंगी। मतलब ऐसे आपको जो करेक्टर्स का एनिमेशन दे सकते हो, कोई भी मूविंग एंगल कोई भी एनिमेशन देना हो तो यहाँ से सिंपल सा प्लस पर क्लिक करना है और वहाँ से अपना जो एनिमेशन है मतलब मूविंग एंगल है उसको सिलेक्ट करना है। अब आपको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में आपको हर एक स्टेप बारीकी से बताने वाला हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ यार एक लाइक मार के जाइएगा। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं अगले स्टेप का, मतलब दोनों करेक्टर्स को आपस में बात करना हो तो कैसे करेंगे। बहुत सिंपल है मेरे दोस्त, सिंपल से आपको प्लस वाले आइकन पर यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको साइड में फ्लिप वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, इस पर क्लिक करिएगा और ये ओके करिएगा। तो ये आपस में अब बातें करेंगे। तो फिर मैं प्लस पर क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं इसको वाल्क को सिलेक्ट कर लूँगा, यहाँ से नीचे जाऊँगा, मैं यहाँ पर टाल्क पर सिलेक्ट कर दिया, ओके करूँगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों कैरेक्टर्स आपस में बात कर रहे हैं। तो आपको ऐसे ही जो एनिमेशन है मूविंग एंगल देना है। तो सिंपल सा बहुत ही ईजी है, आप देख सकते हो इसको यूज करना, आप इजीली जो अपने कार्टून वीडियो से यहाँ से क्रिएट कर सकते हो। तो अब हम बात कर लेते हैं कि हमको बैकग्राउंड चेंज करना हो तो कैसे करेंगे। तो सिंपल सा आपको रिकॉर्डिंग वाले के बगल में आपको बैकग्राउंड वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप मन चाहे बैकग्राउंड सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको पीछे ग्रीन बैकग्राउंड चाहिए तो सिंपल सा आप ग्रीन बीजी पर क्लिक करिए, ओके करिए और जो पीछे करेक्टर का जो बैकग्राउंड होता है वो ग्रीन हो जाएगा। तो यहाँ से आप बहुत सारे बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पर आप फिलहाल अपने गैलरी से भी बैकग्राउंड को इंपोर्ट कर सकते हो। सिंपल से यहाँ पर आपको इंपोर्ट बैकग्राउंड वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो आप कोई भी बैकग्राउंड डाउनलोड करके रखे होंगे तो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो। तो मैंने फ़िलहाल कोई बैकग्राउंड डाउनलोड करके नहीं रखा है, तो यहाँ से आप कर सकते हो। सिंपल से यहाँ पर क्लिक करना है और अपना जो बैकग्राउंड है उसको आपको ऐड कर लेना है। तो, तो फिलहाल मैं यहाँ से एक चेंज कर दूँगा, यहाँ से बैकग्राउंड को इसको सिलेक्ट कर लूँगा घर का। दोस्तों बात कर लेते हैं अब हम इन करेक्टर्स को बैठाना हो या उठाना हो या चलाना हो तो कैसे करेंगे और आपस में लड़ाना हो तो
अरे कहना क्या चाहते हो?
सिंपल सा इस कैरेक्टर्स के ऊपर आपको टैप करना है। तो यहाँ पर मैं टैप करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये बूढ़ी माँ अब इस लड़की को मारने के लिए तैयार हो चुकी हैं। तो यहाँ से हम ऐसे मूव करके इस लड़की के पास लेकर आ सकते हैं और इन दोनों में <laughs> मार या झगड़ा भी करा सकते हैं। तो फिलहाल हमको नहीं कराना है। तो मैं इस बूढ़ी पर फिर से टैप करूंगा तो ये लात मारेगी, फिर से टैप करूंगा तो ये सो जाएगी, तो फिर से टैप करूंगा तो ये बैठ जाएगी, तो फिर से टैप करूंगा तो ये खड़ी हो जाएगी। तो ऐसे आपको जो कार्टून वीडियो क्रिएट करना है। तो अब हम बात कर लेते हैं इस बूढ़ी को इस लड़की के पास बोलते हुए जाना है तो कैसे करेगी। तो सिंपल से आपको क्या करना है, प्लस पर क्लिक करना है, आइडियली पे क्लिक करना है और यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे, नीचे जाएंगे और यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे टाल्क व्हील वॉकिंग, इस पर क्लिक करेंगे और ओके पर क्लिक करेंगे। तो, तो यहाँ पर अब आपको क्या करना है, सिंपल सा इस बूढ़ी के नीचे आपको मूव वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे और थोड़ी सी मूव करेंगे और यहाँ पर आपको प्लस वाला आइकन देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पर ऊपर इस पर क्लिक करेंगे और ऐसे मूव करते हुए थोड़े थोड़े लेकर जाएंगे। ऐसे आपको थोड़ा सा मूव करना है और प्लस पर क्लिक करना है और फिर से थोड़े से मूव करना है और फिर प्लस पर क्लिक करना है और ऐसे ही लेकर जाएंगे। तो यहाँ तो सिंपल सा आपको क्या करना है मैं अभी आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करना है। तो सिंपल सा आप देख सकते हो यहाँ पर।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे ही मैंने रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक किया, ये जो कैरेक्टर्स है ये मूव कर रहा है, मतलब चलते हुए जा रहा है और यहाँ पर ये जो बूढ़ी औरत है ये बोल रही है। तो यहाँ पर आप अपनी वॉइस को रिकॉर्ड कर सकते हो या काइनमास्टर में वीडियो एडिट करते वक्त वहाँ पर भी आप अपना वॉइस ओवर कर सकते हो।
अगर मुझको ये रोकना हो, मतलब ये बोल रही है और चल रही है, तो सिंपल सा आपको नीचे क्रोमा टोन वाला आइकन देखने के लिए मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे और ये रुक जाएगा और आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। दोस्तों अगर इस बूढ़ी को अपना हाथ उठाकर बात करना है तो क्या करना है, तो सिंपल सा यहाँ पर आई की यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको ऐसे उंगली की मदद से इसको ऊपर कर लेना है। दोस्तों बात कर लेते हैं अगले स्टेप का। तो यहाँ से मुझको एक करेक्टर्स चाहिए जिसका मूविंग एंगल हो बात करते हुए और चलते हुए और पीछे का जो बैकग्राउंड हो वो ग्रीन हो, जिससे हम एडिट करते वक्त जो बैकग्राउंड ग्रीन हो उसे हटा सकें।
तो सिंपल सा मैं इस बूढ़ी को सिलेक्ट कर लूँगा और इस लड़की को रिमूव कर दूंगा। तो यहाँ से मैं ग्रीन बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लूँगा। सिंपल से यहाँ पर क्लिक करूँगा और यहाँ से ग्रीन वाले बीजी को सिलेक्ट कर लूँगा, ओके करूँगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपने स्टोरी के लिए ग्रीन बैकग्राउंड वाली जो बूढ़ी औरत है उसको सिलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर फिलहाल मेरी स्टोरी में बूढ़ी कुछ बोल नहीं रहेगी, बस खड़े ही रहेगी। तो यहाँ पर मैंने खड़े ही रहकर इसको रिकॉर्ड कर लूँगा। तो यहाँ पर मैं रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करूँगा और इसको रिकॉर्ड कर लूँगा, या स्क्रीन रिकॉर्डिंग के थ्रू भी आप रिकॉर्ड कर सकते हो। तो मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर क्लिक कर दिया, ओके पर क्लिक कर दूँगा। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्टर्स है ये ग्रीन बैकग्राउंड पर रिकॉर्ड हो जाएगा। उसके बाद हम काइनमास्टर में जाकर ईजिली जो इसका बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं और अपना एक स्टोरी तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आ गया हूँ काइनमास्टर में। यहाँ पर सबसे पहले अपना रेशियो सिलेक्ट कर लीजिएगा। यूट्यूब का जो 16.9 वाला रेशियो होता है उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। सबसे पहले आप क्रोम पे जाइएगा और वहाँ पर सर्च करिएगा कार्टून बैकग्राउंड। उसके बाद लिखकर सर्च करिएगा, वहाँ से कार्टून बैकग्राउंड का जो इमेज है उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद काइनमास्टर में आइएगा। यहाँ पर अपना रेशियो सिलेक्ट करने के बाद आपको अपना जो बैकग्राउंड है उसे सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं अपना जो बैकग्राउंड डाउनलोड करके रखा हूँ तो उसे सिलेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ से मैं रेशियो को सिलेक्ट करूँगा और गैलरी से जो मैंने अपना बैकग्राउंड है उसको सिलेक्ट कर लूँगा। तो मैंने जो कार्टून का बैकग्राउंड डाउनलोड करके रखा था उसको सिलेक्ट कर लिया है। तो मैं इसका जो साइज है थोड़ा इंक्रीज कर लूँगा। जितना भी आपको टाइम का कार्टून वीडियो क्रिएट करना हो तो सिंपल सा इस पर टैप करिएगा और यहाँ से ऐसे इंक्रीज कर लीजिएगा। मैंने जो क्रोमाटोन से बूढ़ी औरत को मतलब ग्रीन बैकग्राउंड पर रिकॉर्ड करके रखा है उसको अपने गैलरी से सिलेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ पर लेयर पर क्लिक करेंगे और मीडिया पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैंने इस बूढ़ी औरत को रिकॉर्ड करके रखा है। तो सिंपल सा मैं इसको सिलेक्ट करूँगा और यहाँ से मैं इसको क्रॉप कर लूँगा यहाँ से ऐसे, और साइन पे टिक करेंगे और इसका जो ग्रीन बैकग्राउंड है इसको रिमूव करेंगे क्रोमा की के थ्रू। तो यहाँ पर क्रोमा की इसको इनेबल करेंगे और जो पीछे का ग्रीन बैकग्राउंड है ये हट चुका है। तो सिंपल सा मैं इस पर एक बार टैप करूँगा, इस पर थोड़ा और छोटा, और यहाँ पर प्लेसमेंट अच्छे से कर देंगे। तो थोड़ा प्ले करके हम देखते हैं कि हमारा एनिमेशन मतलब वीडियो कैसा देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर हम एक बंदर को ऐड करने वाले हैं, ग्रीन बैकग्राउंड वाला जो बंदर होगा जिससे हमारा कार्टून स्टोरी बनेगा। तो, तो दोस्तों मैंने ग्रीन बैकग्राउंड वाला जो बंदर है उसको अपने गैलरी में रखा हुआ, तो मैं यहाँ से लेयर पर क्लिक करूँगा और उसको ऐड कर लूँगा। यहाँ पर मैंने बंदर को ऐड कर लिया। सबसे पहले इसको क्रॉप करेंगे, तो यहाँ से मैं क्रॉप कर लूँगा इसको और उसके बाद हम नीचे फिर से टैप करेंगे इस पर बंदर वाले क्लिप पर और इसका जो ग्रीन बैकग्राउंड है उसको क्रोमा की के थ्रू रिमूव करेंगे। तो ये आप देख सकते हो जो इसका ग्रीन बैकग्राउंड है वो रिमूव हो चुका है। तो ये हमारी स्टोरी बनने के लिए तैयार हो चुकी है। तो बंदर ये बूढ़े से कुछ बातें करेगा, तो सिंपल सा हम थोड़ा सा ऐसे और यहाँ पर अच्छे से प्लेसमेंट कर देंगे। तो यहाँ पर आप अपना वॉइस रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो सिंपल से यहाँ पर वॉइस पर क्लिक करना है और रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना। उसके बाद आपकी वॉइस रिकॉर्ड होगा और जो बंदर है ये लिपसिंग करेगा, मतलब बोलेगा और आपकी वॉइस रिकॉर्ड होगा। तो आपको मैं थोड़ा सा प्ले करके दिखाता हूँ।
देख सकते हो ये बंदर बात कर रहा है इस बूढ़ी औरत से। ऐसे ही अपने कार्टून वीडियो को तीन से चार मिनट का क्रिएट करिएगा, छोटे छोटे क्लिप को फिर बड़ा क्लिप बना लीजिएगा। उसके बाद यहाँ से हाई क्वालिटी की जो अपनी वीडियोस है उसको एक्सपोर्ट कर लीजिएगा फुल एच डी एच डी में। तो यहाँ से एक्सपोर्ट करिएगा। उसके बाद जाइएगा यूट्यूब पर अच्छा सा टाइटल, डिस्क्रिप्शन, थंबनेल क्रिएट करने के बाद अपलोड कर दीजिएगा। कुछ ही टाइम में जो आपका चैनल है वो ग्रो हो जाएगा। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि हमको बंदर वाला जो ग्रीन बैकग्राउंड वाली वीडियोस कहाँ से लेना है जो अपने वीडियो में एडिट करते वक्त यूज कर सके। तो सिंपल सा सर्च बॉक्स में यूट्यूब पर आइएगा, सर्च बॉक्स में जाइएगा और यहाँ पर लिखिएगा टाल्किंग मंकी ग्रीन बैकग्राउंड। आपके जिस भी मूविंग एंगल मतलब स्टोरी के रिलेटेड जो भी आपको करेक्टर्स चाहिए तो सिंपल सा यहाँ पर सर्च कर लीजिएगा। जैसे कि मुझको टाल्किंग मंकी चाहिए तो यहाँ पर मैं टाल्किंग लिखकर सर्च कर दिया हूँ, तो ऐसे सर्च कर लूँगा और इसको मैं यहाँ से शेयर पर क्लिक करके इसका जो लिंक है कॉपी कर लूँगा और क्रोम पर जाने के बाद इसको डाउनलोड कर लूँगा। डाउनलोड करने के लिए सिंपल सा आपको लिखना है कि यूट्यूब वीडियो डाउनलोडर, उसके बाद टैप करके नीचे वाले लिंक पर आपको पेस्ट कर देना है। डाउनलोड वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, इसे आप डाउनलोड करके अपने वीडियो एडिट करते वक्त यूज कर सकते हैं।